तो क्लासिफिकेशन में दो तरह से क्लासिफाई होते हैं, एक तो होता है Acyclic, दूसरा होता है साइक्लिक। Acyclic मतलब स्ट्रेट चेन्स होंगी, उसमें कोई साइकिल नहीं होगी, जैसे कि यस इथेन स्ट्रेट चेन है, आइसोब्यूटेन स्ट्रेट चेन है और उसमें ब्रांच है, लेकिन कोई साइकिल नहीं है, ठीक है। एसिटल्डिहाइड स्ट्रेट चेन है और कोई भी यहां पर आप लोगों को साइकिल नहीं दिखेगी। एसिटिक एसिड, तो इनको बोलते हैं Acyclic, जिसमें साइकिल है ही नहीं। और साइक्लिक में दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक तो होता है एलिसाइक्लिक, दूसरा होता है एरोसाइक्लिक। Alicyclic बेसिकली Aromatic नहीं होते। एरोमेटिसिटी के अलावा, एरोमेटिसिटी जो कार्बन Organic Compound नहीं शो करते, उसके अलावा जो भी साइक्लिक कंपाउंड होते हैं ना वो एलिसाइक्लिक में आते हैं। जैसे कि ये जो साइक होमोसाइक्लिक कंपाउंड भी नहीं कहते, जैसे कि साइक्लोहेक्सेन। साइक्लोहेक्सेन बेंजीन नहीं है बच्चों, इसमें एरोमेटिसिटी की प्रॉपर्टी नहीं है। Try to understand. अब एरोमेटिसिटी क्या होती है बहुत बार पढ़ चुके हो, जिसके अंदर आपके पास क्या मिले, कॉन्जुगेट सिस्टम मिले, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, ये ऑल्टरनेट पोजीशंस में मिले, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, उनको हम लोग Aromatic कंपाउंड्स कहते हैं। तो जिसमें एरोमेटिसिटी नहीं होती लेकिन वो साइक्लिक होता है तो उसे एलिसाइक्लिक कहते हैं, जैसे कि साइक्लोहेक्सेन। लेकिन अगर जिसके पास, और एलिसाइक्लिक के अलावा एलिसाइक्लिक में भी दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से, एक होता है होमोसाइक्लिक होता है हेट्रोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक का मतलब क्या है, उसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन दिखाई देंगे। Try to understand, alicyclic में दो कंपाउंड होते हैं, होमोसाइक्लिक जिसमें सिर्फ कार्बन दिखेंगे, हेट्रोसाइक्लिक का मतलब उसमें रिंग के अंदर आपको कार्बन के अलावा अलग दूसरा एक एटम भी दिखेगा। देखो रिंग के अंदर आपको ऑक्सीजन भी दिखाई दे रहा है। तो एलिसाइक्लिक भी दो तरह का होता है, एक तो होता है होमोसाइक्लिक, एक होता है हेट्रोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक में सिर्फ रिंग के अंदर कार्बन दिखेंगे, लेकिन हेट्रोसाइक्लिक में आपको कार्बन के अलावा भी एक अलग से एटम दिखेगा, ऑक्सीजन हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, वो सल्फर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। Aromatic की बात करें, Aromatic वो कंपाउंड्स होते हैं जिसमें एरोमेटिसिटी पाई जाती है। एरोमेटिसिटी का मतलब क्या है, जो हक्कल रूल को फॉलो करे, जो प्लेनर हो, समझ में आता है, जो प्लेनर हो, जो हक्कल रूल को फॉलो करे, हुक्कल भी कहते हैं कई लोग, और जिसमें कॉन्जुगेशन सिस्टम हो, मतलब डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड, ये ऑल्टरनेट पोजीशन पे हो, या फिर डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड और इसके अलावा लोन पेयर, ये ऑल्टरनेट पोजीशन पे मौजूद हो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसके हम लोग Aromatic कहते हैं। जैसे कि यहां पर लिया हुआ है, जरा आप चेक करो, यहां पर एनिलीन का एग्जांपल दिया हुआ है, ये Aromatic है, ठीक है। ट्रोप, ट्रोपोन का एग्जांपल दिया हुआ Aromatic है, पिरिडीन का एग्जांपल दिया, ये Aromatic है। लेकिन मजे की बात देखो, यहां पर जो आपको दिख रहा है ये जो एनिलीन है बेसिकली ये Aromatic है, इसको, इसको बेंजेनॉइड कहते हैं। और ये जो ट्रोपोन है बेसिकली ये है Aromatic, लेकिन ये नॉन बेंजेनॉइड है। और यहां पर ये कौन है, क्योंकि इसमें तो साइकिल के अंदर नाइट्रोजन भी आ रहा है, इसको बोलते हैं हेट्रोसाइक्लिक। तो इस तरह से आप इनको डिवाइड करते हो।